Hello guys, welcome back to my channel Daawat. तो कुछ दिन पहले मैंने chocolate glaze cake की एक recipe शेयर की थी। उसमें मैंने पानी से chocolate glaze किस तरह से बनाया जाता है, एकदम शाइनी चमचमाता हुआ, उसकी वीडियो दिखाई थी। लेकिन बहुत सारे लोगों ने बाद में मुझे फिर से कमेंट किया है कि उसकी वीडियो फिर से अपलोड कीजिएगा। तो पानी से मैंने ये chocolate glaze चमचमाता हुआ शाइनी सा ग्लेज किस तरह से बनाया वही आपके साथ आज शेयर करूँगी। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर पिसी हुई चीनी या पाउडर शुगर हमने ले ली है थ्री फोर्थ कप। उसके बाद कोकोआ पाउडर हमने यहाँ पर ली है वन थर्ड कप और उसी कप से हम लोग थ्री फोर्थ कप पानी इसमें डाल देंगे। तो इस तरह से यहाँ पर हमारा 240 ml का ये कप है, उसी से ही हमने सारे ये मेजरमेंट्स यहाँ पर लिए हैं। उसके बाद आपको सारी चीज़ों को एकदम मिक्स होने तक इस तरह से विस्कर की मदद से मिक्स करना है। इसमें कोई भी कोकोआ पाउडर के लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। इसके बाद हमने यहाँ पर ये जो पतीला है या जो भी बर्तन में आप लोग इसे बना रहे हैं उसे रख दिया है गैस के ऊपर और एकदम लो फ्लेम पर आपको इसे छः से सात मिनट तक कुक करना है। लगातार इसे चलाते हुए इसे पकाना है या कुक करना है ताकि हमारा गनाश यहाँ पर तैयार हो जाएगा। उसके बाद हमने छः से सात मिनट के बाद इसमें 60 ग्राम्स के करीब ये डार्क कंपाउंड chocolate डाल दिया है। जो मोडे का डार्क कंपाउंड chocolate आता है वो मैंने यहाँ पर डाल दिया है। इसके बाद और तीन चार मिनट कुक करने के बाद हमारा जो गनाश है वो इस तरह से कोटिंग कंसिस्टेंसी में आ गया है। चम्मच को आप लोग इस तरह से इसमें डिप करके देख सकते हैं। तो इसके बाद हम लोग इसमें एक टीस्पून के करीब ये घी डाल देंगे। मेरे पास आज बटर नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर घी यूज़ किया है। उससे ना हमारा जो ग्लेज़ है एकदम शाइनी बनता है। यहाँ पर आप लोग मेरे फिंगर्स देख सकते हैं, एकदम शाइनी बन चुका है। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। अब हम लोग इसे गर्मा गर्म ही एक स्ट्रेनर से या छलनी से इस बाउल में छान लेंगे। अब आप इस ग्लेज़ को पूरी तरह से रूम टेम्परेचर पे आने के बाद केक के ऊपर यूज़ कर सकते हैं। आपका chocolate glaze cake तैयार हो जाता है। आप लोग यहाँ पर देख ही सकते हैं कितना ज़्यादा शाइनी ये ग्लेज़ हमारा तैयार हुआ है। लेकिन अभी तो ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो आपको ना इसे फ्रिज में भी नहीं रखना है, क्योंकि फ्रिज में रखेंगे तो chocolate की वजह से ये जो ग्लेज़ है ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा, गाढ़ा हो जाएगा, तो ये पोरिंग कंसिस्टेंसी में नहीं आएगा। तो आपको ना सबसे पहले इसे नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे आने देना है, तभी आप लोग इसे केक के ऊपर पोर कर सकते हैं और आपका chocolate glaze cake तैयार हो जाता है। तो परफेक्ट recipe यहाँ पर आज मैंने पानी के साथ ग्लेज किस तरह से बनाया जाता है उसकी आपके साथ शेयर की है। I hope आपको ये recipe पसंद आई होगी। ये वीडियो, ये recipe आपको अगर हमेशा की तरह पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक, शेयर और DAAWAT चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो चलिए गाइज, मिलते हैं इसी तरह से एक नए से वीडियो के साथ या नई recipe के साथ। तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye, God bless you.